Hello my dear students, स्वागत आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो में हम इम्पोर्टेंट टॉपिक्स Rivet joint के कवर करेंगे, जिससे हम डिज़ाइन कर पाएंगे, न्यूमेरिकल को सोल्व कर पाएंगे इजीली। इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि लास्ट में कुछ इम्पोर्टेंट स्पेसिफिकेशंस हैं जो कि आपके न्यूमेरिकल को सोल्व करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। इसमें हम डिस्कस करेंगे Unwin's formula, strength of rivet joint, rivet value, efficiency of rivet joint and design specification such as pitch, edge distance and number of rivets हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, उन सभी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं unwin's formula से। unwin's formula क्या है? This formula is used to find the diameter of rivet और nominal diameter of rivet. Nominal diameter और हम इसी को ही डायमीटर ऑफ सैंक भी बोलते हैं, उसको हम फाइंड आउट करने के लिए यूज़ करते हैं। मान लीजिए आपके पास एक प्लेट है, जो कि प्लेट है या फिर कोई स्ट्रक्चरल मेंबर है जिसकी थिकनेस आपको पता है और उसमें कितने साइज़ की, कितने डायमीटर की रिवेट है, वो हम इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हैं, जो कि हमारा फॉर्मूला है सिक्स अंडर रूट टी। टी का है थिकनेस, ठीक है, थिकनेस ऑफ प्लेट और थिकनेस ऑफ मेंबर हम इसमें पुट करेंगे, उसका स्क्वायर रूट करके सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी डायमीटर ऑफ रिवेट। इससे हम ये पता कर सकते हैं। वैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं, एक प्लेट है जिसकी थिकनेस सिक्सटीन एम एम है, ओके, सिक्सटीन एम एम की थिकनेस है प्लेट की, तो सिक्सटीन को जब हम अंडर रूट करते हैं तो ये आता है फोर, ठीक है, फोर इंटू सिक्स तो क्या हुआ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर एम एम का डायमीटर होगा हमारी रिवेट का, जो हम उस प्लेट को ज्वाइंट करने के लिए यूज़ करेंगे। तो ये था हमारा unwin's formula, ओके। अब नेक्स्ट हम चलते हैं strength of rivet joint. Rivet joint की हमें स्ट्रेंथ फाइंड आउट करनी है, जो कि हमारी तीन टाइप की होती है, tearing strength, shear strength and bearing strength, okay. इन तीनों को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा कंसेप्ट आप हमेशा याद रखिए। जैसे ये एक फिगर देखिए, इसमें एक सिलेंडर दिया गया है, ओके, जिसका एरिया हमें गिवन है फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके। इस पे एक लोड एक्टिंग कर रहा है जो कि है हंड्रेड के जी का। अब हमें इसका स्ट्रेस अगर बताना हो, स्ट्रेस ऑफ सिलेंडर, इस सिलेंडर पे कितना स्ट्रेस आ रहा है, तो ये होगा लोड अपॉन एरिया, जो कि हम कर सकते हैं ये। तो इसको हम जब डिवाइड करेंगे तो 20 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारी आएगी स्ट्रेस की वैल्यू, ठीक है। स्ट्रेस मतलब लोड अपॉन एरिया, इसी को ही हम फोर्स अपॉन एरिया भी बोल देते हैं, ठीक है। तो स्ट्रेस हमारी है लोड अपॉन एरिया। अगर हमें लोड निकालना हो तो स्ट्रेस इनटू एरिया हमारा हो जाएगा लोड, ठीक है। ये आपको याद रखना है, स्ट्रेस इनटू एरिया ये है लोड। अगर हम फिगर की बात करें तो स्ट्रेस तो होगा हमारा 20 और स्ट्रेंथ, स्ट्रेस और स्ट्रेंथ दोनों अलग चीज़ें हैं। स्ट्रेंथ का मतलब क्या है, जो लोड ये बियर कर सकता है, लोड इक्वल्स टू स्ट्रेंथ, ठीक है। आप इस टर्म को ज़रूर याद रखिए, लोड इक्वल्स टू स्ट्रेंथ, यानी कि इस सिलेंडर की स्ट्रेंथ हम बात करें तो ये 100 केजी वेट उठा सकता है, ठीक है। स्ट्रेंथ हमारी है 100 केजी और स्ट्रेस हमारा है 20 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। यही हमको हर बार निकालना है, किसी भी स्ट्रक्चरल मेंबर की हमें स्ट्रेंथ निकालनी हो तो हम उसका लोड कितना वो बियर कर सकता है, कितना सहन कर सकता है, तो वही उसकी स्ट्रेंथ होती है। हम हर बार इसी को ही यूज़ करेंगे अपने फॉर्मूला को डेवलप करने में और उसको याद करने में भी, ठीक है। इसको आप अच्छे से याद रखना, लोड इक्वल्स टू स्ट्रेंथ, ओके। और इसी को ही हम strength is equal to stress into area, simple है, इसको आप याद रखिए। अब देखिए हमारे पास एक Rivet joint की स्ट्रक्चरल मेंबर है जिसमें दो प्लेट गिवन है, एक अपर प्लेट एक लोअर प्लेट। ये हमारा लैप जॉइंट है जिसमें थिकनेस गिवन है टी, मेंबर की विड्थ इसमें गिवन है बी और डायरेक्शन ऑफ फोर्स इसमें गिवन है और इसकी मैग्नीट्यूड एफ है। ये है इसमें रिवेट होल, यानी कि ग्रोस डायमीटर है इनका, रिवेट होल है ये। अब हमें क्या क-, पता करना है, फोर्स की डायरेक्शन में, ये आप देख सकते हैं फोर्स की डायरेक्शन में ये हमारा एरिया होगा, आप नेक्स्ट फिगर से देखिए, यहाँ पे टीयरिंग स्ट्रेंथ, अगर हमें टीयरिंग स्ट्रेंथ पता करनी है, टीयरिंग का मतलब होता है फट जाना। ये जो हमारा जॉइंट है ये लोड एक्सेस होने पे यहाँ से फट जाएगा, ठीक है। तो ये टीयरिंग स्ट्रेंथ होती है, टीयरिंग फेलियर होता है। तो इसको हमें स्ट्रेंथ इसकी हमें कैसे कैलकुलेट करनी है उसके लिए फॉर्मूला हमारा क्या होगा, स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट। अगर हमें प्लेट की स्ट्रेंथ यानी कितना लोड वो ले सकती है वो हमें पता करना है, तो एरिया ऑफ प्लेट, जैसा कि हमने पहले देखा था, area of plate and permissible tensile stress in plate, ठीक है। स्ट्रेस इनटू एरिया हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो स्ट्रेंथ हमारे मिल जाएगी। तो एरिया बी टी, बी क्या है, इसकी चौड़ाई, और टी है थिकनेस, तो बी इंटू टी, ये हमारा रेक्टेंगुलर सरफेस जो हमें दिखाई दे रहा है इसी पे ही लोड एक्ट हो रहा है। तो स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट हम निकालेंगे एरिया इंटू स्ट्रेस, ठीक है, हमारी आ गई स्ट्रेंथ। तो ये है बी विड्थ, टी है थिकनेस, और ये है स्ट्रेस सिग्मा ए टी हमारा है stress, permissible tensile stress in plate, जिसको हम 0.6 एफ वाई से डिनोट भी करते हैं। एफ वाई की वैल्यू क्या है, yield stress of steel, yield stress of steel, ठीक है, आपको ये याद रखना है। अब देखिए next, tearing strength of joint. अब आती है जॉइंट की बारी। जॉइंट हमारा कहाँ पे होता है, जहाँ पे रिवेट होल होते हैं। अब देखिए ये हमारी पूरी लेंथ थी बी, ठीक है, बीच में होल हो गए अब तीन, ठीक है, तीन होल है ग्रोस डायमीटर के, ठीक है, जिसका डायमीटर इसमें गिवन है डी। अब टोटल लेंथ हमारी कितनी होगी एरिया निकालने के लिए, एरिया के हमारा क्या होता है एल इंटू बी, तो लेंथ हमारी टोटल क्या होगी B minus three D. B total थी हमारी, उसमें से हमने तीन डी को माइनस कर दिया तो टोटल लेंथ हमारी आई बी माइनस थ्री डी, और टी हमारी थिकनेस हमें गिवन है, तो एरिया हमारा हुआ B minus three D into T, ये है हमारा एरिया, और स्ट्रेस जो हमें गिवन है उससे मल्टीप्लाई, तो स्ट्रेंथ हमारी यहाँ से पता लग गई। ठीक, ऐसे ही आपको याद रखना है, अगर उसमें कितनी भी नंबर ऑफ रिवेट्स हो, उसके होल हो, तो उसको उनसे मल्टीप्लाई करके, जैसे B minus N D, N का मतलब नंबर ऑफ रिवेट्स, ओके, थ्री है, जिसे इसमें थ्री है तो इसमें तीन होल है, इससे ये पता लग रहा है, तो थ्री डी से हमने मल्टीप्लाई किया थ्री को डी से, इसमें एन आप कितने भी न्यूमेरिकल में पूछा गया हो, क्वेश्चन में पूछा गया हो, चार है तो यहाँ पे चार आ जाएगा नंबर ऑफ रिवेट, तो B minus N D into T, ये हमारा होगा एरिया, ओके, इंटू स्ट्रेस, तो आगे हमारी स्ट्रेंथ, ठीक है, ऐसे ही आपको याद रखना है।
डी हमारा gross diameter, N number of rivet, B width, T thickness and sigma A T हमारी परमिसिबल टेंसाइल स्ट्रेस। ठीक है, ये थी हमारी टीयरिंग स्ट्रेंथ। आपको याद रखना है ये वाला फॉर्मूला। अब आपको अच्छे से याद रहेगा क्योंकि हमने इसको ड्राइव करना भी आपको बता दिया है। ठीक है, एक दो बार आप इस वीडियो को रिवाइज करके अच्छे से देखेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट ये फॉर्मूला याद रहेगा और आप फ्यूचर में इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो खुद भी आप ड्राइव कर पाएंगे। अब आते हैं next, shear strength of rivet. A rivet shank shear along the plane of slip. A rivet cap in a single shear or double shear depending upon the number of plane along which rivet can be sheared. तो इसमें क्या बताया गया है, हमारी जो रिवेट है वो डिपेंड करती है कि उसके ऊपर कितनी प्लेट्स लगी हुई हैं, कवर प्लेट है या फिर मेन प्लेट है या फिर लैप जॉइंट है, तो उसके ऊपर उसका डिपेंड करता है उसमें कितने शियर है। देखिए फर्स्ट हमारा है लैप जॉइंट। लैप जॉइंट में सिंगल शियर होता है। ये देखिए यहाँ पे ये फेल हो रही है तो एक ही यहाँ पे प्लेन है शियर का। ये है हमारी बट जॉइंट जिसमें एक ही हमारी कवर प्लेट है, ये हमारी कवर प्लेट है। तो इसमें भी आप देख सकते हैं रिवेट सिंगल शियर में इस पे सिंगल शियर एक्ट हो रहा है। अब ये देखिए दो है इसमें कवर प्लेट, तो इसमें हमारी जो रिवेट है दो जगह से टूट रही है, यानी कि दो जगह पे ये शियर को फेस कर रही है। ठीक है, तो ये डिपेंड करती है डबल शियर है या सिंगल शियर है। अब दोनों के केस में हम फॉर्मूला कैसे ड्राइव करेंगे, ये देखिए shear strength of rivet for single shear. Single shear के केस में एन, एन को अभी आप भूल जाओ, ये देखिए pi by four D square, ये क्या होता है हमारा area, area of rivet shank. ये है हमारी रिवेट और ये है इसका डायमीटर। तो डायमीटर से हमने एरिया कैलकुलेट किया, एरिया, और ये है परमिसिबल टेंसियर स्ट्रेस। ठीक है, permissible shear stress tau S, permissible shear stress into area, ये हमारा हो गया स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट। ठीक है, अब एन का मतलब इसमें क्या है, number of rivet in each side of joint. हमारे पास जॉइंट होता है दो प्लेट्स का या दो मेंबर्स का, तो एक तरफ कितनी रिवेट्स लगी हुई होती हैं, तो ये वो है, जैसे एक तरफ है दो, दूसरी तरफ भी दो है, तो एन का मतलब है टू। ठीक है, ये आप याद रखिए। तो एरिया सेम है, एरिया इंटू स्ट्रेस हमारा आया strength, strength of rivet joint in shear. अब है डबल शियर, जब डबल शियर फेस करे तो टू टाइम्स से मल्टीप्लाई कर दो, टू से इसको मल्टीप्लाई कर दो, सिंपल है बिल्कुल।
तो आपको दोनों ये फॉर्मूले याद रखने हैं। स्ट्रेस ये है हमारा इनटू एरिया ऑफ रिवेट और एन है हमारा number of rivet in each side. Simple है बिल्कुल, area into stress is equal to strength. अब हम नेक्स्ट में आते हैं, strength of rivet in bearing. Bearing का केस कैसे होता है, ये आप देखिए रिवेट है और ये है इसका प्रोजेक्टेड एरिया। ये देखिए डी और टी, टी हमने कैसे लिया, क्योंकि ये प्लेट की थिकनेस से इसका ये है टी। तो जो हमारा बेयर फोर्स है वो इसी पॉइंट पे जो रेक्टेंगुलर फेस दिखाई दे रहा है सामने से, तो इसी पे बियरिंग फोर्स एक्ट करता है। ठीक है, तो ये एरिया हमारा क्या हुआ, D into T, diameter into thickness of plate. तो ये है हमारा एरिया, डी इंटू टी हमारा है एरिया और ये है बियरिंग स्ट्रेस। तो आई हमारी स्ट्रेंथ, एन हमारा फिर से सेम है, number of rivet in each side. ठीक है, area into stress is equal to strength, ये आपको याद रखना है, area into stress is equal to strength और इक्वल्स टू लोड। अब है rivet value. अब आती है rivet value क्या होती है। It is the maximum force which a rivet can withstand safely. ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स वो जिससे हमारी रिवेट इजीली सहन कर पाए, वो हमारी होती है rivet value. अब क्या है, the minimum strength of rivet in shear और bear is known as rivet value. Okay, तो इसमें क्या बताया गया है, जब रिवेट का हम शियर स्ट्रेंथ और बियर स्ट्रेंथ, शियर और बियर, ये देखिए डबल है शियर, ये सिंग, ये सिंगल शियर है, डबल शियर है और ये बियर, इसमें से कोई भी मिनिमम हमारी वैल्यू होगी rivet value. ये आप देख सकते हैं मिनिमम ऑफ वन और टू, या तो इसमें होगा और या फिर इसमें। ठीक है, सिंगल शियर होगा हमारे जॉइंट पे या फिर डबल शियर होगा, तो या तो एक बार इसमें से मिनिमम कोई भी और या फिर इन दोनों में से कोई भी एक मिनिमम, वो हमारी होगी rivet value. सिंपल है, एक बार दोबारा इसको रिवाइज करते हैं। बियर स्ट्रेंथ हमारी हमें निकालनी है अपने जॉइंट की, ओके, या तो हमारा जॉइंट सिंगल शियर में होगा या हमारा जॉइंट डबल शियर में होगा, तो एक हमारा इसमें कोई भी कंडीशन होगी उस पर, तो हमें कंपैरिजन करना है बियर के साथ, या तो इसको और या तो इसको, तो जो भी इसमें से कम होगा वो हमारी वैल्यू होगी rivet value.
ठीक है, इसका क्या मतलब हुआ rivet value का? अब आप देखिए, एक रिवेट सेक्शन है, आप एक स्ट्रक्चर लीजिए जो कि 50 केजी पे फेल होता है, ओके, और एक सेम वही जो है वो 60 पे फेल होता है, दो अलग-अलग केस में। ठीक है, तो हमें पता है ये 50 पे ही फेल हो जाता है, तो 60 पे हम जाएंगे ही नहीं। ठीक है, तो हम उसको डिज़ाइन करेंगे 50 से नीचे पे। ठीक है, तो 60 पे तो जाने का हमारे पास मतलब ही नहीं है, इसीलिए हम मिनिमम स्ट्रेंथ इसको कैलकुलेट करते हैं, मिनिमम स्ट्रेंथ। ठीक है, कम से कम लोड इसमें से, इसमें से या फिर इन दोनों में से किसी एक केस में से। ठीक है, मिनिमम ऑफ 1 और 2 और 2 और 3। ये इसमें 2 और 3 जो गिवन है ये 1 और 3 है, 1 एंड 3। इसमें से एक हमें जो मिनिमम वैल्यू है वो चूज़ करनी है, या फिर इन दोनों में से जो एक मिनिमम वैल्यू हो वो हमको लेनी है, वो हमारी मिनिमम वैल्यू होगी rivet value. ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसमें से 2 आप एलिमिनेट करके 1 लिखिए इसमें। नेक्स्ट हम देखते हैं एफिशिएंसी ऑफ रिवेटेड जॉइंट। अब हमें एफिशिएंसी निकालनी है Rivet joint की। It is the ratio of strength of rivet to the strength of solid plate. हमें अब रेशियो पता करनी है strength of rivet joint और स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट। ठीक है, efficiency is known as the percentage of strength of rivet joint. It is expressed in percentage. ये परसेंटेज में ही हम इसको एक्सप्रेस करते हैं। अब इसका फॉर्मूला क्या है, efficiency is equal to strength of rivet into 100 divide by strength of solid plate. Solid plate का मतलब क्या है, जिसमें होल ना हो, यानी कि जिसमें रिवेट के इंसर्ट करने के लिए होल ना हो, वो हमारी टोटल स्ट्रेंथ, और जिसमें होल हो चुके हैं वो हमारी स्ट्रेंथ ऑफ रिवेटेड जॉइंट। जैसे कि ये फॉर्मूला है मिनिमम, सॉरी ये फॉर्मूला थोड़ा मिस्टेक हो चुकी है इसमें, ये देखिए इसमें minimum of tear shear bear, तीनों स्ट्रेंथ में से जो भी मिनिमम हमारी स्ट्रेंथ हमें मिली है कैलकुलेट करने के बाद, divide by strength of solid plate. Strength of solid plate हमने स्टार्टिंग में ही निकाली थी, जो कि थी B into T into stress in tension.
ठीक है, बी हमारी क्या थी, विड्थ, टी थी डेप्थ और थिकनेस, ये हमारी स्ट्रेंथ थी सॉलिड प्लेट की। ठीक है, वो हमें रेशो को मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से, हमारी एफिशिएंसी हमें मिल जाएगी। न्यूमेरिकल में हम एक एक करके इन सभी को कैलकुलेट भी करेंगे। नेक्स्ट है डिज़ाइन स्पेसिफिकेशन। डिज़ाइन स्पेसिफिकेशन में हम क्या-क्या कैलकुलेट करते हैं, जैसे नंबर ऑफ रिवेट्स रिक्वायर्ड, कितनी नंबर ऑफ रिवेट्स हमें लगेंगी किसी भी जॉइंट में, तो वो लिखेंगे load upon rivet value, load उस पर कितना गिवन है और डिवाइड कर देंगे हम Rivet value से, तो हमारे नंबर ऑफ रिवेट हमें मिल जाएंगे। Rivet value हमें अभी अभी देखा था, वही है ये। अब नेक्स्ट आता है मिनिमम पिच रिक्वायर्ड, कम से कम पिच कितनी होनी चाहिए। ठीक है, तो वो होती है 2.5 टाइम्स nominal diameter of rivet. ठीक है, पिच रिक्वायर्ड, पिच जो होती है वो नॉर्मली हमारी हम रखते हैं 3 into nominal diameter of rivet, कम से कम हमारी 2.5 और रिक्वायर्ड जो हमारी होती है वो 3 टाइम्स होती है। ठीक है, ये डिफरेंसेस में। अब है एज डिस्टेंस, कम से कम 2 times nominal diameter of rivet, इतने से कम हमारी एज डिस्टेंस नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारी एज पे से हमारा स्ट्रक्चर फेल हो जाएगा। ठीक है, वो फट जाएगी, वहाँ से क्रैक हो जाएगी एज और स्ट्रक्चर हमारा फेल हो जाएगा। तो ये थे डिज़ाइन स्पेसिफिकेशंस। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो मेरे channel civil engineering chapterwise को आप सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेरी वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। कुछ डाउट है तो वो मुझे कमेंट करके बताइए, अगर अच्छी लगे तो भी मुझे बताइए। Thank you for watching, have a good day.